वाउ डूरी मोंती को कितने साड़ी बेरिस बहुत साड़ी हैं क्या यह पग गए हैं अब खटे हैं ओ बहुत सारे बेरिस कल जब हम स्कूल के तीछे की जाड़ियों में टहल रहे थे तब हमने उन्हें देखा बहुत सारी बेरिस थी सारी जाड़ियों उनसे भरी हुई थी वो मेटी थी पर कुछ बेरिस कटी भी थी लेकिन फिर भी उन्हें खाने में बड़ा मज़ा आया सच मुछी जूका बहुत अच्छा मुझे भी वो चखनी है चलो हम साथ में चलते हैं वो हमारी सीक्रेट जगा होगी वो जगा किसी को मत बताना क्या किसी को मत बताना यह नो बिता मुझे भी बताओ वो सीक्रेट जगा कहा पर है तुम किस जगा के बारे में बात कर रहे हो हाँ अब कितना भोला बन रहा है देखो ज्यादा होशयार मत बनो अब बताओ वो बैरीज के खेत कहा पर है परीज मुझे नहीं बता तुम किस बारे में बात कर रहे हो मैं तो इसका मतलब तुम अपना मुझ नहीं खोलोगे क्यों मैंने कहा नहीं बता तुम नहीं बता एक बार कहा तो सबच में नहीं आता क्या हाँ इसे क्या हो गया लगता है नोबिता का दिमाग खराब हो गया है वो अपना मूझ जरूर खोलेगा मुझसे कोई बार छुपाने की वो हिम्मत कैसे कर सकता है मैं तो डर ही गया बोलो नोबिता, तुमने उन्हें इसके बारे में कुछ बताया तो नहीं न? बिल्कुल नहीं, मैंने उन्हें ये यकीन दिलाया कि मुझे तो कुछ पता ही नहीं है अच्छा किया, अगर जियान को पता चल जाता तो वो सारी बेरीज खा जाता तुम सही कह रहे हो, वो सारी बेरीज खा जाता जहां तक मैं जियान को जानता हूं, वो इतनी आसानी से हमारा पीछा नहीं चोड़ेगा क्यों? ठीक कहा ना? नो बिता, तुम उसे बेरीज के बारे में कुछ नहीं बताओगे वो बेरीज इतनी मीठी थी मैं उसे वो बेरीज कभी खाने नहीं दूँगा तुम ठीक है रहे हो, हम बेरीज को बचाएंगे चलो चल कर उनमें से कुछ खा लेते हैं और मैं शिजुका को भी फोन करके बुला लेता हूं ठीक है? अरे आ रही हूँ हलो, ये नोबी का घर है ओ, मिस्टर टनाका जी बताइए, आपने फोन कैसे किया? ओ, I'm sorry, मेरे हस्बन अभी मचली पकड़ने गए है ओ, क्या ये जरूरी है? हाँ, हाँ मुझे नहीं लगता कि मैं उन्हें कॉन्टाक्ट कर पाऊंगी I'm very sorry, वो जैसे ही आजाते हैं मैं उन्हें आपको फोन करने के लिए कह दूँगी अच्छा, गुडबाई ओ, अब क्या करूँ? क्या उन्हें दैट से बात करनी है? हाँ, शायद कुछ जरूरी बात है वो तो मचली पकड़ने गए हैं अब उन्हें कैसे कॉन्टाक्ट करें? मेरे पास कुछ है मैं वो यूज करता हूँ क्या यूज करोगे डोरी मॉन? वो है मैसेज कैनन मैसेज कैनन? हाँ, जो तुम से दूर है तुम उससे भी बात कर सकते हो नोबिता के डाट को ढूंडो नोबिता के डाट को ढूंडो ओ हाँ हाँ, डाट बाँ पर है वो रहे डाट ओ, ये तो ताला आपके किनारे फिशिंग कर रही है मैं इसका स्विच ओन करता हूँ पापा, आपके मैनेजर को आपकी जरूरत है पापा, आपके मैनेजर को आपकी जरूरत है उनसे आप फॉरन बात करो हमारी आवास दीवारों को पार कर गई यूकि वो साउंड है डाट को फॉरण मेसेज देते ना लगता है मजली फसगर पापा आपके मैनेजर को आपकी जरूरत है उनसे आप फॉरण बात करो अरे यह आवास कहां से आ रही है क्या मैनेजर को मेरी जरूरत है वो टाइड़ फाग रही है क्योंकि वो फोन डूणने में बिजी है उन्हें मेसेज मिल गया डोरी मॉन ये कमाल का है ना हाँ सच मुच मैं बहुत खुश हूँ तैंक यू मैं शाद अब शॉपिंग के लिए जा सकती हूँ ला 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 अब शॉपिंग मुझे बता है नोवी ता नोवी की मॉम को ढूंडो देखो यह रही मॉम अब तुम क्या करोगे मैं स्विच को अन करूंगा क्या ये सही टाइमिंग है प्लीज मुझे दो स्विटेश दीजीयose डाइब जाए ने क्या आप पेस्ट्री खरीदना चाहेंगी अब ठीक है हूरे मुझे पेस्ट्री स्काने को मिल गई थैंक यू मॉम मैंने इने खरीदने के बारे में सोचा भी नहीं था अजीब बात है हमने कार दिखाया है नो बिता सरा मुझे बताओ तो कि तुम अपनी स्मार्टनेस इन चीज़ों में ही क्यों दिखाते हो तुम तो बिल्कुल बेशरम हो पर ये केक तो मज़ेदार है है ना आखिर इसे मैंने जो मंगाया है मुझे पहले से ही पता था कि आज हम कोई मज़ेदार चीज़ खाने वाले है तुम अब कह रहे हो तो चलो देखते है चलो चल के वो बेरी इस खाते हैं अब मैं शिजुका को भी फोन तरके बुला लेता हूं ठीक है हाँ हम तो शिजुका को फोन करने वाले थे चलो उसे बुलाने के लिए मैसिज कैनन यूज करते हैं ठीक है ना वो रही शिजुका नोपिता ने मुझसे कहा था कि हम बेरी इस खाने जाएंगे मगर वो तो आया ही नहीं शिजुका हम बेरी इस खाने जा रहे हैं तुम मेरे घर आ जाओ ठीक है ओके शिजुका अमारे घर आ रही है जियान और सुनियो को इसके बारे में पता भी नहीं चलेगा है सुनियो अगर हम यहां खड़े रहे तो हमें जरूर पता चल जाएगा कि वो शिजुका के साथ कहा जाने वाले हैं काश हमें यह पता चल जाए कि वो बैरी इसके खेत कहां है मैं उसका पता लगा कर ही रहूंगा अब तुम क्या करोगे अच्छा नहीं होगा यह तो मेरी माम है तुमने मुशे बताया नहीं कि तुम एक टेस्क में जीरू मिला है ममी मुझे मौप करो मौप प्रीज मुझे बताब दो ना मौप प्रीज वो देखो शिजुका वापस गई कुछ गड़वर तो जरूर है मुझे पूरा यकीन है कि यह नोबिता की कोई चाल है हाँ हो सकता है ऐसा करते हैं शिजुका का पीछा करते हैं काश शिजुका जल्दी आ जाती वो कहां होगी उसका पता लगाना पड़ेगा वो रही ओ नो अपर क्या करें अबर क्या करें अबर क्या करें लोगता शिजुका अभी मौसम ठीक नहीं है तुम बाद में आना समझ कई हाँ यह तो नोपिता की आवास थी वो मुझे कभी बुलाता है कभी चल जाने को कहता है वो तो वापस जा रही है कुछ समझ में नहीं आ रहा अब जियान और सुन्यों अमारी बैरीज नहीं खात्म कर पाएंगे मैंने सही कहा ना वो दोनों लाची है वो दोनों पेटू है जियान और सुन्यों बहुत मतलब ही है ओ नो यह तो अभी तक चारू था हां इसका मतलब वास वाली शॉप से खरीच सकते हो ठीक है ना अरे पर लगता है मैं पैसे लाना भी भूल गई हूँ क्यों ओ ओ ओ शाद हमें फिर किसी और दिन आना पड़ेगा इतनी दूर आने के बाद डोरी मॉन क्या तुम कुछ कर सकते हो हां कर सकता हूँ गिफ्ट रैपिंग क्लॉथ गिफ्ट रैपिंग क्लॉथ आपको कैसा गिफ्ट चाहिए और कैसा गिफ्ट चाहिए फल कैसे रहेंगे ठीक है फल हलो हलो अंदर आजाओ अब ये थोड़े से फल आपके लिए लाई हूँ अरे तुम्हें कुछ भी लाना नहीं चाहिए था ये जरूर महंगा होगा है ना नहीं कुछ खास नहीं को तुमने तो आज मेरी बहुत मदद की दोड़े मों ऑम आप तो मुझे शर्मिंदा कर रही हैं ने कि तुम्हें अंच्छ पसंद में ऐसा है तो मुझे3 पसंद है्पासंद आपको लिए दिलांगी ना में आयम को लिए बहुत बुरा हुआ तुम्हें अभी भी बीन जाइम केक्स चाहिए ही अगर तुम्हें चाहिए तो तुम ग्रिफ्ट रैपिंग क्लॉथ को क्यों नहीं इस्तमाल करते यह काम नहीं करेगा यह सिर्फ दूसरों को देने के लिए जादू की किफ्ट बनाता है ओ यह बात है तुम अपने लिए नहीं बना सकते यह इतना असान नहीं है तो यह बात है डोरीमॉन, क्या तो मुझे दे सकते हो प्लीज ठीक है, पर किस के लिए शिजुका के लिए, और किस के लिए ओ, शिजुका के लिए गिफ्ट अब ये तुम मुझे दो ये नोबिता के लिए अच्छा है हाई, कैसी हो शिजुका? क्या तुम्हें कोई gift चाहिए? हाँ चाहिए, मुझे एक बड़ा सा stuff beer चाहिए पर पता है, मेरे parents उसे ले कर नहीं देंगे बड़ा सा stuff beer, मैं अभी तुम्हारे लिए लाता हूँ, ठीक है? तुम मत करो, तुम बस मेरा एक काम करो काम सा काम? मैं चाहता हूँ कि तुम ये ले कर मेरे घर आओ और अंदर आने से पहले तुम कहना वीडियो गेम, समझ गई? ठीक है, ये तो बहुत चोटा सा काम है फिर मैं घर जा रहा हूँ, मैं तुम्हारे इंतिजार करूँगा इतना बड़ा डोगी? ये क्या है? उससे इतनी देर क्यों लग रही है, उससे अभी तक आज आना चाहिए था नो बेता चिजुका, मैं तुम्हारे इंतिजार कर रहा था ये क्या है? ये इतना भारी है चलो देखते हैं क्या है उसमें से वो बुल डोग बहार निकला, वो कितना डराव ना था नो बिता वोरी शिजुका, मैंने तुमसे ये काम करने के लिए कहा ठीक है, पर मेरे बड़े बियर के लिए थांक्स कुछ नहीं होता, मुझे तो इस बात की खुशी है कि तुम्हें मेरा गिफ्ट पसंदाया, शिजुका अब मुझे घर जाना चाहिए, बाई बाई बाई, कल स्कूल में मिल दे, बाई बाई अब किसकी बारी है, ये लो क्या, तुम मुझे ये रिमोट कंट्रोल काल दे रहे हो, ठैक्स लो बिता जियान, क्या तुम मेरा एक काम करोगे? कौन सा काम? मैं चाहता हूँ कि ये क्लोट तुम मेरे घर लेकर आओ, और अंदर आने से पहले काओं वीडियो गेम बस इतना चोटा काम? हाँ, बस इतना सा नवविता, मैं ये काम तुम्हारे लिए जरूर करूँगा ये कूला यहां पर किसने फैक दिया? जियान मेरे लिए वीडियो गेम ले आया, थांक्यू जियान ये क्या है? तुम ये क्यो लाए? तुम खूडा क्यो अठा लाए? जियान ने मुझे इतनी तेज क्यो मारा इतनी तेज लगजी है, मेरे साथ ये ऐसा क्यों होता है? अगर मैं लिख दू तो ऐसी गलती फिर नहीं होगी तुम मुझे ये रेडियो कंच्रोल कार देना चाहते हो हाँ पर तुम्हे मेरे एक काम करना होगा काम करना होगा? चलो ठीक है, कर दूँगा वैसे मेरे पास बहुत सारी कार्स है, पर ठीक है, इसे मैं रख लूगा ओके, बाई! अजीब लड़का है आखिर नोबिता के इस निफाफे में है क्या? क्या, वीडियो गेम? वीडियो गेम, यही तो मैं चाहता था, यह मुझे ही रख लेना चाहिए बड़ी अजीब बात है, सुनियो अभी तक आया नहीं, बड़ी देर हो गई उसे अब मैं उसे, फोन करने पूछता हूँ हाई नोबिता, तुम्हारी कार बहुत बढ़िया थी हाँ, क्या कहा? अरे, वो कप्रा तो मुझे से घुम गया हाँ, तुमने वो कप्रा घुमा दिया क्या हुआ नोबिता? डोरेवाल, सुनियो ने वो क्लोथ हाँ, सुनियो ने वो गिफ्ट रापिंग क्लोथ गुमा दिया चलो चल कर उसे ढूणते हैं वो कहा है? यहाँ भी नहीं टोरेवाल, मुझे माफ कर दो नोबिता, तुम तो कुछ जादा ही लापरवा हो अगर तुम कुछ बॉरो करते हो तो उसे वापस करना तुम्हारी जिम्हेदारी है आइम सॉरी यह वीडियो गेम है बच्चों में घर आ गया रैर आ गय नोबिता, तुम्हारी लिए गिफ्ट है क्या? एक वीडियो गेम यह बहुत महंगी है, समझे थांक्यू रैर यह गिफ्ट रैपिंग क्लॉथ है सुनिये जी, यह क्या लेकर आए है अरे बेटे के लिए गिफ्ट लेका आया हूँ मुझे कोई बहाले नहीं सुनने है इस महीने हमने बहुत ऐसे खर्च किया है अगले महीने से मैं आप दोनों की पॉकेट मनी आधी कर दूँगी और यह मेरा आखरी फैसला है क्या, तुम ऐसा नहीं कर सकती हो अगर फैसला कर्ची करोगे तो मुझे ऐसा ही करना पड़ेगा बताओ या ना बताओ, यह तो एक सवाल था क्या बताओ